हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब लोग? आशा करते हैं बहुत ही अच्छे होंगे। स्वागत है आपका हमारे चैनल Indian classes official में। दोस्तों, हमारे चैनल पर UP junior super TET के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराई जा रही है। उसी में आज हमारा सिलेबस के अकॉर्डिंग जो चौथा टॉपिक है, जंतुओं की संरचना व कार्य, उसके अंतर्गत आज हम प्रैक्टिस करेंगे पाचन तंत्र से बनने वाले क्वेश्चंस की। इस वीडियो में जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं वह सभी इस वीडियो में रखे गए हैं। साथ ही साथ जो पिछली परीक्षाओं में क्वेश्चन आए हुए हैं वह इस वीडियो में रखे गए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारे सामने कि मानव की आहार नाल के विभिन्न भागों के सही क्रम का चयन कीजिए। यहाँ पर हमसे जो हमारी आहार नाल होती है पाचन तंत्र की, उसका जो सही क्रम है वह हमसे पूछा गया है। दोस्तों, इसका आंसर देने से पहले हम एक बार पाचन तंत्र की जो आहार नाल है उसको सही तरीके से समझ लेते हैं। तो यह है हमारे सामने पाचन तंत्र। तो सबसे पहले जो आता है वह आता है हमारा मुंह, ठीक है ना। उसके बाद आती है हमारी ग्रसनी। ग्रसनी एक ऐसा पार्ट होता है जो हमारा श्वसन तंत्र और पाचन तंत्र दोनों का कॉमन पार्ट होता है। यह होता है हमारा ग्रसनी, ठीक है ना। और उसके बाद जो नीचे का पार्ट होता है वह होता है हमारा ग्रस ग्रास नली, ठीक है ना। तो वन टू थ्री, ठीक है ना, क्रम वाइज ये क्रम होते हैं इनके। और इसके बाद हमारा आता है आमाशय, ये आता है हमारा आमाशय। लीवर जो होता है यह ग्रंथि होती है, ठीक है। आमाशय के बाद हमारा आता है क्षुद्रदांत यानी कि छोटी आंत, और उसके बाद आता है हमारा बड़ी आंत। तो हम देखते हैं कि उसमें हमारे किस प्रकार के क्रम दिए हैं और कौन सा क्रम ठीक है। तो हम ऊपर करते हैं। तो पहला ऑप्शन हमारे सामने मुख, ग्रसिका, आमाशय, बृहदांत और क्षुद्रांत। दोस्तों यह गलत इसलिए हो जाए क्योंकि छोटी आंत पहले आती है ना कि बड़ी आंत। इसमें दिया गया है मुख, आमाशय, तो यह भी गलत हो जाए क्योंकि उसके बाद ग्रसिका आती है। तीसरा ऑप्शन है हमारे सामने मुख, ग्रसिका, आमाशय, क्षुद्रांत और बृहदांत, यानी कि छोटी आंत और बड़ी आंत। तो यह ऑप्शन हमें ठीक लग रहा है। डी भी पढ़ लेते हैं। डी है हमारे सामने मुख, आमाशय, यह भी गलत हो जाएगा क्योंकि मुख के बाद हमारी ग्रसिका और ग्रासनली आती है। तो हमारा कौन सा ऑप्शन ठीक हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल ठीक होगा। पहले आएगा मुख, फिर ग्रसिका, आमाशय, छोटी आंत और बड़ी आंत। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। यह है हमारा जो पाचन तंत्र है उसका डायग्राम है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने कि आहार नाल का वह कौन सा भाग है जो यकृत से पित्त रस ग्रहण करके इसे पित्ताशय में संग्रहित करता है। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि पित्तरस बनता कहाँ। पित्तरस जो है वह यकृत में बनता है, लेकिन इकट्ठा कहाँ होता है? इकट्ठा जो होता है वह पित्ताशय में होता है। अक्सर हम क्वेश्चन गलत कर देते हैं। हमसे ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि पित्तरस कहाँ बनता है? तो हम अक्सर ऑप्शन देखकर पित्ताशय लगा देते हैं, लेकिन यह गलत हो जाता है। जो पित्त रस का जो स्रावण होता है वह होता है हमारे यकृत में और संग्रहित होता है पित्ताशय में, लेकिन यह जो है किसके द्वारा संग्रहित किया जाता है? वह किया जाता है हमारा अग्नाशय के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। संग्रहित पित्ताशय में होता है और बनता यकृत में है, लेकिन अग्नाशय के द्वारा इसे संग्रहित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने कि लाला रस यानी कि लार का कार्य है। ए ऑप्शन हमारे सामने मंड यानी कि स्टार्च को वसा में परिवर्तित करना, बी ऑप्शन है हमारे सामने स्टार्च को शर्करा में परिवर्तित करना, और सी ऑप्शन है हमारे सामने श्वास नली में खाद्य कणों के प्रवेश को रोकना, और डी ऑप्शन है कार्बोहाइड्रेट को प्रोटीन में परिवर्तित करना। दोस्तों सबसे पहले हम लार की बात करते हैं। तो लार जो है वह हमारे मुख में बनती है और हमारे मुख में तीन जोड़ी लार ग्रंथियाँ होती हैं, ठीक है ना। हमारे मुख में तीन जोड़ी लार ग्रंथियाँ होती हैं और इसका जो लार का पीएच मान होता है वह होता है सिक्स पॉइंट एट, यानी कि हल्का सा अम्लीय होता है, ठीक है ना। और लार का जो मुख्य कार्य है वह होता है हमारा ऑप्शन नंबर बी मंड, जो मंड यानी कि सर स्टार्च को शर्करा में परिवर्तित करना, यह लार का कार्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने कि निम्न में से कौन सा एंजाइम अग्नाशय द्वारा स्रावित होता है। दोस्तों अग्नाशय के द्वारा तीन एंजाइम स्रावित किए जाते हैं। एक होता है हमारा एमाइलेज, ठीक है ना, एक होता है हमारा एमाइलेज और दूसरा होता है हमारा लाइपेज, ठीक है ना, एक होता है लाइपेज और एक होता है हमारा ट्रिप्सिन, ठीक है ना। यह तीन एंजाइम जो है वो अग्नाशय के द्वारा स्रावित किए जाते हैं। अग्नाशय जो है वह एक मिश्रित ग्रंथि बोली जाती है क्योंकि इसमें सभी तरीके के एंजाइम को स्रावित किया जाता है। जो ट्रिप्सिन होता है यह हमारा प्रोटीन का पाचन करता है, ठीक है ना। ट्रिप्सिन जो है यह हमारा प्रोटीन का पाचन करता है और एमाइलेज जो होता है यह हमारा कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है, ठीक है ना। एमाइलेज जो है वो हमारा कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है और जो लाइपेज होता है यह हमारा वसा का पाचन करता है, ठीक है ना। तो यह जो है अग्नाशय के द्वारा तीन एंजाइम स्रावित किए जाते हैं। एक होता है ट्रिप्सिन, एक होता है एमाइलेज और दूसरा होता है लाइपेज।
ठीक है ना। तो इसमें पूछा गया है निम्न में से कौन सा एंजाइम अग्नाशय द्वारा स्रावित होता है, तो ट्रिप्सिन इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और ट्रिप्सिन किसका पाचन करता है? प्रोटीन का पाचन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने क्वेश्चन नंबर पाँच कि मानव शरीर में निम्न में से किसका आकार सबसे बड़ा होता है? ए ऑप्शन है थायराइड, बी ऑप्शन है यकृत, सी है पीला और डी ऑप्शन है अग्नाशय। हमसे पूछा गया है कि इनमें से सबसे बड़ा कौन सा होता है। दोस्तों यह सभी हमारी ग्रंथियां हैं और मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है यकृत, ठीक है ना। और इसका जो वेट होता है वह डेढ़ किलो से दो किलो तक होता है और यह मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। और दूसरे नंबर पर जो आती है वह आती है हमारी अग्नाशय, ठीक है ना। तो सबसे बड़ा आकार यकृत का, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात हम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने, मानव में पित्त का स्राव होता है। जो अभी मैंने बताया था पित्त का स्राव कहाँ होता है? यकृत में होता है, ठीक है ना। और पित्त इकट्ठा कहाँ होता है? पित्ताशय में इकट्ठा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने कि बाइल का स्राव होता है। दोस्तों बाइल जो है, ए ऑप्शन हमारे सामने आमाशय से, बी है जिगर से और सी है बड़ी आंत से और डी है पित्ताशय से। यकृत को ही हम जिगर भी बोलते हैं, ठीक है ना। तो बाइल का जो स्रावण होता है वह हमारे जिगर से होता है, ठीक है ना। और इसका जो कार्य होता है, जो हम हम जब खाना खाते हैं तो हानिकारक बैक्टीरिया हमारे खाने के साथ अंदर चले जाते हैं, उन्हें नष्ट करना बाइल का कार्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने कि निम्न जानवरों में से किसकी अपेक्षाकृत अधिक लंबी आंत होती है। दोस्तों सबसे लंबी जो आंत होती है वह शाकाहारी जंतुओं की होती है, क्योंकि वह सेलुलोज का पाचन करते हैं और सेलुलोज के पाचन में अधिक समय लगता है। और जो मांसाहारी जानवर होते हैं उनमें भोजन का पाचन आसानी से हो जाता है, तो इसलिए सबसे लंबी आंत जो होती है वह खरगोश की होती है। खरगोश की जो आंत होती है वह उसके शरीर से ग्यारह से बारह गुना लंबी होती है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने क्वेश्चन नंबर नाइन, स्वाद का पता लगाने के लिए अभिग्राहक को क्या कहते हैं? ए ऑप्शन है हमारे सामने संवेदिक अभिग्राहक, बी ऑप्शन है रासायनिक अभिग्राहक, सी है घ्राण अभिग्राहक और डी ऑप्शन है रसवेदी अभिग्राहक। दोस्तों हमारी जीभ पर स्वाद को पता लगाने के लिए स्वाद कलिकाएं पाई जाती हैं और उन स्वाद कलिकाओं को ही हम रसवेदी अभिग्राहक कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने क्वेश्चन नंबर दस, किसी व्यक्ति के पाचन तंत्र की जांच करने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला यंत्र है। हमसे पूछा गया है कि वह कौन सा यंत्र है जो पाचन तंत्र की जांच में इस्तेमाल किया जा सकता है। ए ऑप्शन है हमारे सामने ऑसिलोस्कोप। दोस्तों ऑसिलोस्कोप जो होता है यह एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण होता है जो विभवांतर को ग्राफ के रूप में प्रदर्शित करता है। माइक्रोस्कोप की बात करें हम तो माइक्रोस्कोप जो होता है यह हमारा सूक्ष्म चीज़ों को देखने के लिए प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। और अगर हम रेडियोग्राफ की बात करें तो रेडियोग्राफ जो होता है हमारा, यह हमारे चिकित्सा में जो हमारे शरीर का जो ढांचा होता है, चिकित्सा के क्षेत्र में जो शरीर का जो ढांचा होता है उसकी जांच के लिए हम रेडियोग्राफ का प्रयोग करते हैं। और जो है हमारा इंडोस्कोप, इसका प्रयोग हम आंतरिक अंगों की जांच के लिए करते हैं। दोस्तों दोनों में अंतर है, इसका प्रयोग हम आंतरिक अंगों की जांच के लिए करते हैं और इसका जो प्रयोग है वह हम रेडियोग्राफ, इसका जो प्रयोग है वह हम आंतरिक ढांचे को पता करने के लिए करते हैं, ठीक है ना। तो इसमें जो पाचन तंत्र की जांच के लिए किया जाएगा वह होगा हमारा इंडोस्कोप। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने कि निम्नलिखित में से किसमें होमोडोंट दांत पाए जाते हैं। दोस्तों स्तनधारियों में थीकोडोंट, ठीक है ना, थीकोडोंट, और कौन से दांत पाए जाते हैं? एक तो होते हैं थीकोडोंट और एक होते हैं हमारे हेट्रोडोंट, ठीक है ना। ये दो हो गए, ये स्तनधारियों की बात हो रही है हमारी, हेट्रोडोंट। और एक पाए जाते हैं हमारे, ज़्यादातर जो स्तनधारी होते हैं उनमें ये डाइफियोडोंट दांत पाए जाते हैं, ठीक है ना। तो ये तो हो गई हमारे स्तनधारियों की बात, डाइफियोडोंट, ये हमारे स्तनधारियों में दांत पाए जाते हैं। लेकिन हमसे पूछा गया है होमोडोंट दांत, तो तेंदुआ, मानव, घोड़ा, ये तो स्तनधारी में आ गए, अब रह गई मछली। तो यानी कि होमोडोंट जो दांत हैं वह मछली में ही पाए जाते हैं। मछलियों में जो है ना वो एक्रोडोंट तथा होमोडोंट दांत पाए जाते हैं जो समान आकार के होते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात हम करते हैं कि दांत का इनेमल किसका बना होता है। ए ऑप्शन है कैल्शियम क्लोराइड का, बी ऑप्शन है कैल्शियम सल्फेट का, और सी ऑप्शन है कैल्शियम कार्बोनेट का, और डी ऑप्शन है कैल्शियम फास्फेट का। तो दांतों का जो इनेमल होता है वह हमारा कैल्शियम फास्फेट का बना होता है। दोस्तों आपको दिखा दूं मैं इनेमल कौन सा होता है। यह दोस्तों हमारा एक दांत है, इसका जो जो ऊपरी परत है ये वाली, इसे हम इनेमल बोलते हैं, ठीक है ना। और यह हमारा कैल्शियम फास्फेट का बना होता है। और इसके जो नीचे वाली परत होती है इसे हम डेंटाइन बोलते हैं। और जो इसके नीचे ये वाली जो तीसरी परत होती है इसे हम पल्प बोलते हैं, ठीक है ना। इसमें हमारी ब्लड सेल्स होती हैं पल्प में, ठीक है ना। तो यह तीन भागों में हमारा डिवाइड होता है। और जो इनेमल होता है वह मानव शरीर का सबसे मजबूत पदार्थ होता है, ठीक है ना, सबसे मजबूत परत होती है मानव के शरीर की। और दूसरे नंबर पर कौन सी आती है? डेंटाइन। अगर आपसे पूछा जाए कि ह्यूमन बॉडी की सबसे मजबूत परत कौन सी है तो वह होगी हमारी इनेमल। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने कि पाचन तंत्र में मदद करने के लिए शरीर में कौन सा एसिड प्रयोग किया जाता है? ए ऑप्शन है बोरिक एसिड, सी है एसिटिक एसिड, बी है और सी है हमारा सल्फ्यूरिक एसिड और डी है हमारा हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो दोस्तों अगर मैं आपको दो ऑप्शन दूं, केवल केवल मैं आपको दो ऑप्शन दूं तो आप कौन सा इसमें सही बताएंगे, सल्फ्यूरिक एसिड या hydrochloric acid, H two S O four या एच सी एल। तो हमारी जो पाचन क्रिया में जो मदद करता है वह करता है हमारा एच सी एल यानी कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो डी ऑप्शन इसका बिल्कुल ठीक हो जाएगा। दोस्तों हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है हमारे शरीर में जो बैक्टीरिया पहुंचते हैं भोजन के द्वारा उन्हें भी नष्ट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने कि भोजन खाद्य पदार्थ के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? ए ऑप्शन है यह एक अजैविक पदार्थ है, यह एक रासायनिक क्रिया देता है, यह एक जैविक पदार्थ है और डी है यह हमें ऊर्जा प्रदान करता है। दोस्तों इसमें से तीन सही हैं, एक गलत है, बताइए कौन सा सही होगा और कौन सा गलत होगा। तो जो ए ऑप्शन है यह हमारा इसमें असत्य होगा और बाकी के तीनों भोजन के संबंध में बिल्कुल ठीक होंगे। यह एक रासायनिक क्रिया देता है, यह एक जैविक पदार्थ है और यह हमें ऊर्जा प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने कि लार में एंजाइम होता है लिगेज, प्रोटीएज, एमाइलेज और लाइपेज। दोस्तों जो लार जो होती है हमारी, उसमें हमारे दो तरीके के एंजाइम पाए जाते हैं। पहला जो एंजाइम होता है वह होता है हमारा टाइलिन, ठीक है ना, एक तो होता है हमारा टाइलिन और दूसरा हमारा होता है लाइसोजाइम, लाइसोजाइम, ठीक है ना। ये होते हैं दो एंजाइम होते हैं, एक होते हैं टाइलिन और एक होते हैं लाइसोजाइम। लाइसोजाइम का जो कार्य होता है वह होता है हमारा, इसका जो कार्य होता है बैक्टीरिया को नष्ट करना। हमारे मुंह में जब हम भोजन को डाइ पचाते हैं, मतलब चबाते हैं भोजन को, तो इसका जो लाइसोजाइम होता है जो लार में उपस्थित होता है बैक्टीरिया को नष्ट करना प्रारंभ कर देता है। और टाइलिन जो होता है, टाइलिन का ही हमारा दूसरा नाम होता है लाइपेज प्रो एंजाइम, ठीक है ना। और जितने भी एंजाइम होते हैं वह सभी हमारे प्रोटीन होते हैं, ठीक है ना। तो टाइलिन का ही दूसरा नाम क्या है? एमाइलेज। और एमाइलेज जो होता है यह हमारा, हमने अभी पढ़ चुके हैं, यह हमारा कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन करता है। तो जब हमारे मुंह में ही एमाइलेज एंजाइम बनता है तो हमारे मुख से ही कार्बोहाइड्रेट का पाचन शुरू हो जाता है। इसीलिए जब हम हमारी अंदर एनर्जी नहीं होती है तो हमें बोला जाता है ग्लूकोज पी लो, क्योंकि ग्लूकोज जो होता है वह एक कार्बोहाइड्रेट का ही रूप होता है।
और जैसे ही हम ग्लूकोज पीते हैं उसका डाइजेशन हमारे मुंह से ही प्रारंभ हो जाता है, तो इसीलिए हमें जल्दी एनर्जी मिलती है। अगर क्वेश्चन आ जाए कि सबसे पहले डाइजेशन किसका शुरू होता है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट में से, तो हम टिक लगाएंगे कार्बोहाइड्रेट पर, ठीक है ना। तो ये हुई हमारे लार से संबंधित। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे सामने कि दंत वल्क यानी कि दंत इनेमल किसका बना होता है। अभी हम यह क्वेश्चन ऊपर पढ़ चुके हैं कि दंत का जो इनेमल होता है वह किसका बना होता है, वह हमारा कैल्शियम फास्फेट का बना होता है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यह देखिए, यह हमारा, यह जो ऊपर का पार्ट होता है यह होता है इनेमल और यह कैल्शियम फास्फेट का बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने कि मानव पाचन तंत्र में पित्तरस का स्राव होता है, तो पित्तरस का स्राव कहाँ होता है? हमारा यकृत में। यह क्वेश्चन हम पढ़ चुके हैं, अब लगभग आपको क्वेश्चन याद हो गए होंगे। तो यह थे हमारे पाचन तंत्र से संबंधित बनने वाले जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे वह हमने इस वीडियो में रखे थे। आपके जो भी सुझाव हों वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें और आपके वीडियो अच्छी लगती हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जंतुओं की संरचना व कार्य के अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, थैंक यू.